और मैंने ये सुझाब दिया फार्मर्स लौ वापस लाने का बहुत सारे लोग निराश है और डिसपॉइंटे कृषी विध्यक को लेकर बयान दिया है उन्होंने कहा कि किसानों के हित में निरस्त कृषी कानूनों को वापस लाया जाना चाहिए कंगना ने ये बयान ऐसे समय किसान किसी भी पार्टी का भविश्य तैक करने में एहम होते हैं कंगना रुनौत ने कहा कि किसान भारत के स्थम्भ है और उन्हें अपनी सम्रिद्धी के लिए क्रिशी कानूनों की मांग करनी चाहिए कंगना के इस बयान से कॉंग्रिस को बीजेपी पर हमला करने का मौका मिल गया उसने सोशिल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर एक वीडियो पोस्ट किया जिसमें कंगना कह रही है कि क्रिशी कानूनों को वापस लाया जाना चाहिए मुझे लगता है कि यह विवाजपद हो सकता है वे किसानों के हित में हैं किसानों को मांग करनी चाहिए ताकि लापस लाया चौाहिए लेकिन मुझे लगता है किसानों के कि कारी लॉजप वापस अनी चाहिए और किसानों को इसकी वीमान करनी चाहिए ताकि हमारे विकास जैसे बैके बाद की समिति हो रही है हमारे किसान डेमे पर ब्रेक ना लगे अब जैसे One Nation One Election सारे व्रोकरसी हो गये, सारे को हमारे लीडर हो गये, हर रो दो तीन जरी महीने में Section करते रहते हैं तो देश के विकास में किसान वहीं कंगना के इस बयान को नीजी बताते हुए बिजेपी ने बयान से पहले ही किनारा कर लिया है पार्टी की प्रवक्ता गौरव भाटिया ने कहा कि बिजेपी उनके बयान का समर्थन नहीं करती है कंगना पार्टी की ओर से ऐसा बयान देने के लिए अधिकरित नहीं है उन्होंने कहा कि बिजेपी उनके बयान की निंदा करती है बिजेपी प्रवक्ता ने कहा कि सोचिल मीडिया प्लैटफॉर्म पर कंगना रनौत का केंदर सरकार द्वारा वापस लिए गये क्रिश्ची बिलो पर दिया गया बयान वाइरल हो रहा है मैं साफ कर देना सौहता हूं कि यह बयान उनका नीजी बयान है कंगना रनौत बीजेपी की ओर से ऐसा बयान देने के लिए अधिकरित नहीं है हम इस बयान की निंदा करते हैं तमाम सोशल मीडिया प्लाटफॉर्म पर कंगना रनौत जी जो कि भाजपा की सांसद नेत्री हैं उनका एक बयान तीन कृशी कानूनों को लेकर जो की पहले वापस लिए गये थे चल रहा है मैं बिल्कुल स्पश्टिता से कहना चाहता हूं यह बयान कंगना रनौत जी का फ्यक्तिकत बयान है एवं भारतिय जनता पार्टी की तरफ से ना कंगना रनौत जी ऐसा कोई बयान देने के लिए अधिकरत हैं और ना ही उनका बयान जो पार्टी की सोच है तीन कृशी लेकर उसको दर्शाता है इसलिए उस बयान का हम खंडन करते हैं वही विपक्षी दलों ने इसे बीजेपी का छिपा एजंडा बताया कॉंग्रेस सांसत प्रमोत्तिवारी ने कहा कि उनके बयान से बीजेपी का हिडेन एजंडा सामने आया है मामले पर आप सांसत संजैसी ने शहादत के बाद भी किसान विरोधी बीजेपी और मोधी सरकार को अपने घोर अपराद का एसास नहीं हुआ तीन काले किसान विरोधी कानूनों को फिर से लागू होने की बात की जा रही है कॉंग्रेस पार्टी इसका कड़ा विरोध करती है इस बावत आज कंगना रनौत ने कहा कि पिछले कुछ दिनों में मीडिया ने मुझसे किसान कानून पर कुछ सवाल पूछे और मैंने सुझाव दिया कि किसानों को प्रधान मंत्री मोधी से किसान कानून वापस लाने का नुरोध करना चाहिए मेरी इस बयान से कई लोग निराश और हताश हैं जब किसा की गरीमा का सम्मान करें मुझे भी अध्यान रखना होगा कि मैं अब कलाकार नहीं हूं मैं भारती जनता पार्टी की कार्य करता हूं और मेरी राय मेरी अपनी राय ना होकर पार्टी का रुख होनी चाहिए इसलिए अगर मेरी बातों और मेरी सोथ से किसी को निराशा हुई ह तो मुझे खेद रहेगा और मैं अपने शब्द वापस लेती हूँ नमस्ते दोस्तों पिछले बीते कुछ दिनों में नीडिया ने मुझसे फामर्स लॉव पे कुछ सवाल किये और मैंने यह सुझाब दिया कि किसानों को फामर्स लॉव वापस लाने का परधान मंत्री जी स से निवेधन करना चाहिए मेरी इस बात से बहुत सारे लोग निराश है और डिसपॉइंटिड है जब फामर्स लॉग प्रपोस हुए थे तो हम बहुत सारे लोगों ने जो है उनका समर्थन किया था लेकिन बड़ी ही समवेधन शील्टा से और सहानु भूती से हमारे मान्य प्रधान मंत्री जी ने वो लॉज जो थे वापस ले लिये थे और यह हम सब कार्यकरताओं का करतव बनता है कि हम उनके शब्दों की गरिमा रखे मुझे ये बात भी ध्यान रखनी होगी कि मैं अब एक कलाकार नहीं भारते जंता पार्टी की कार्यकरता हूं और मेरे उप लिए नहीं यह नतीजा आने के बाद ही साफ होगा लेकिन इतना तो तैह है कि सुबह में किसान मत्दाताओं की अच्छी खासी संख्या है और वो किसी भी पार्टी का भविश्यते करने में एहम होते हैं प्रदेश की सभी बड़ी खबरों से जुड़े रहने के लिए हमारी यूट्यूब चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें साथ ही लेटेस्ट खबरों के लिए बेल आइकन को प्रेस को